Hello everyone, welcome to YES Academy. आज इस वीडियो में Railway सामान्य ज्ञान Top 30 MCQ Question के बारे में जानेंगे। यह वीडियो का पार्ट 4 है। यदि आप लोग part 1, part 2, part 3 नहीं देखे हैं तो उसको आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं या उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से ज़रूर देखें, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वो क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। हर पार्ट में very very important question cover किए जा रहे हैं, आप लोग को याद रखना है। यदि आप लोगों को Top 30 MCQ Question में से 25 क्वेश्चन कर लेते हैं तो आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही है, यानी आप लोगों की ट्रेन पटरी पर है। यानी 25 क्वेश्चन से आप लोग को नीचे बनता है, आप लोगों की ट्रेन पटरी से नीचे दौड़ रही है। समझ लीजिए आप लोगों की एग्जाम की तैयारी अच्छी से नहीं चल रही है, आप लोगों की जॉब पक्की नहीं है, आप लोगों को बात कड़वी लगेगी जो सही है। यदि आप लोग डरिए मत, आप लोग डेली का डेली वीडियो जो अपलोड होता है आप लोग देखते जाते हैं, आप लोगों से पक्का है, मैं विश्वास दिलाता हूँ कोई जॉब से नहीं रोक सकता। 100% आप लोग सिलेक्शन लेंगे और नौकरी ज्वाइन करेंगे। आप लोग चैनल पे बने रहिए, क्योंकि जो भी क्वेश्चन करवा रहे हैं ये प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं और बार-बार किसी न किसी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। उससे पहले आप लोग चैनल पर पहले, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। और जो लोग चैनल पर पहले से बने हुए हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, क्योंकि और बच्चे इस चैनल से जुड़ सकें और अपनी एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकें। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। ये क्वेश्चन आप लोगों के लिए है। पहला क्वेश्चन है, भारत का पहला प्लाज्मा बैंक कहाँ खोला गया है? इसका आंसर आप लोगों को कमेंट करके देना है। सेकंड क्वेश्चन है, देशांतरी दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होती है। इस दोनों क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए। आप लोगों की तैयारी अच्छी चल रही है, आप लोग इसका आंसर आसानी से दे पाएंगे। डरने कोई बात नहीं है, आप लोग बस हर वीडियो आप लोग डेली बाय डेली देखते जाइए, आप लोग जॉब पक्की है ये समझ लीजिए, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो करवा रहे हैं क्वेश्चन जितने भी आप लोग देखेंगे। इसका आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में दीजिए, चाहे गलती हो चाहे सही हो, उसमें डरने की आप लोगों की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है, आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण चट्टान निम्नलिखित में से कौन सा है? आप लोग को एक बात और बता दूं, आप लोग साथ साथ कमेंट बॉक्स में आंसर करके इन, इस क्वेश्चन का आंसर देते जाइए, इससे पता चलेगा आप लोगों से कितने क्वेश्चन बन रहे हैं। एक प्रकार का आप लोगों का टेस्ट भी हो जाएगा। आप लोगों को 5 सेकंड का टाइम दिया जाएगा, आप उसको कमेंट करके आंसर दीजिए, उसके बाद आंसर डिस्प्ले कर दिया जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन यही है, इसका आंसर आप लोग कमेंट करके बताइए। आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण चट्टान निम्नलिखित में से कौन सा है?
कौन सा है? आग्नेय चट्टान है। ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. यदि आप लोग को ज़्यादा टाइम लगे क्वेश्चन का आंसर देने में, आप लोग वीडियो को रोक लीजिए, फिर उसका आंसर दीजिए, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़िए। चलिए देखते हैं next second question. Second question है, निम्न में से कौन मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान के समकालीन था? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। कौन सा राजा समकालीन था? ये था घनानंद। कौन था? घनानंद। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। तो चलिए, नंद वंश का संस्थापक कौन था? महापद्मनंद नंद वंश का संस्थापक था। आप लोग को साथ साथ याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सर्वोदय शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? बहुत ही अच्छे क्वेश्चन है। सर्वोदय शब्द का का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? आप लोग जल्दी से कमेंट करके आंसर भी दे जाइए और वीडियो को आप लोग जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसका आंसर होगा महात्मा गांधी ने। किसने किया था? महात्मा गांधी ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, विश्व की विश्व के विशालतम स्वर्ण क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी में अवस्थित है? किस पर्वत श्रेणी में स्थित है? यह स्थित है विवा सरेंड। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? विवा सरेंड में स्थित है। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के कार्यवाही में निम्न में से कौन भाग नहीं ले सकता है? लोकसभा के कार्यवाही में कौन भाग नहीं ले सकता है? इनमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा? इसमें सही होगा भारत के राष्ट्रपति का सचिव। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वह कौन सी सभा है जिसका अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? आप लोग को क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। नहीं होता है इसमें पूछा है, इसका आंसर होगा राज्यसभा। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है, भारतीय असंतोष का पिता बाल गंगाधर तिलक को निम्न में से किसने कहा था? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। किसने कहा था? ये कहा था वेलेंटाइन सिराले ने, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इतिहासकार अबुल फजल का कत्ल किसने किया था? अबुल फजल का कत्ल किसके द्वारा किया गया था? ये किया गया था वीर सिंह बुंदेला के द्वारा। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? वीर सिंह बुंदेला के साथ। यदि आप लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए आप लोग इसी तरह के वीडियो देखने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, पश्चिमी घाट निम्नलिखित में से क्या है? पश्चिमी घाट निम्नलिखित में से क्या है? क्या होगा इसका आंसर? इसका आंसर हो जाएगा पठारों का कगार है। क्या है? पठारों का कगार, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, सह्याद्री क्षेत्र श्रृंखला के नाम से निम्नलिखित में से कौन सा जाना जाता है? कौन जाना जाता है? ये जाना जाता है पश्चिमी घाट, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, देशांतरी दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होती है, कितने डिग्री के बराबर होती है? ये होती है पंद्रह डिग्री के बराबर, यानी ऑप्शन ए आप लोग का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, निम्न में से किस आंदोलन में महात्मा गांधी ने पहली बार भूख हड़ताल प्रयोग हथियार के रूप में किया था? भूख हड़ताल का प्रयोग हथियार के रूप में किया था, कौन से आंदोलन में किया था? ये किया था अहमदाबाद की हड़ताल में। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीसा का सबसे बड़ा महत्वपूर्ण अयस्क निम्न में से कौन सा है? सीसा का सबसे बड़ा अयस्क कौन सा है? इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा गैलेना। क्या होगा? गैलेना, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम गुप्त शासक कौन था जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी? किसने धारण की थी? ये की थी चंद्रगुप्त द्वितीय ने। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनसबदारी व्यवस्था सैनिक और नागरिक सेवा के रूप में किसने प्रारंभ की थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को ये बेसिक क्वेश्चन है, सबसे बनना चाहिए। आप वीडियो को जरूर लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। इसका आंसर होगा अकबर, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, निम्न में से किस मुगल बादशाह को दो बार सिंहासन रोहण किया हुआ था? दो बार सिंहासन पर बैठाया गया था। किसे बैठाया गया था? ये बैठाया गया था औरंगजेब को, यानी औरंगजेब। ऑप्शन डी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, तिपाई मुख बांध परियोजना भारत के साथ निम्न में से कौन सा देश संबंधित है? बांध क्या नाम है? तिपाई मुख बांध। कौन सा देश है? इसमें है बांग्लादेश, यानी ऑप्शन ए आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option A. नेक्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह है, मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? आप लोगों को पता चल गया हो कितनी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप लोग तैयारी करते होंगे किसी न किसी एग्जाम की, तो आप लोग क्वेश्चन जरूर पता लगाएंगे कि किस टाइप के हैं और किस लेवल के हैं।
इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, लोकसभा के प्रति। क्या होगा? लोकसभा के प्रति। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा के बीच महत्वपूर्ण सीमा रेखा निम्न में से कौन सी है? कौन सी है? उनचासवीं समांतर रेखा, यानी ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पाश्चुरीकरण एक प्रक्रिया है जिसमें दूध का गर्म किया जाता है। दूध को गर्म किया जाता है, ये किया जाता है सिक्सटी डिग्री सिक्सटी थ्री डिग्री पर तीस मिनट तक। ऑप्शन सी राइट आंसर होगा। क्या होगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्राचीनतम सभ्यता के लिए सिंधु सभ्यता का नाम सर्वप्रथम किसने दिया था? किसने दिया था? ये दिया था मार्शल ने। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या होगा? ऑप्शन बी आप लोग को याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन राष्ट्रपति प्रशासनिक शक्तियों में शामिल नहीं होता? कौन शामिल नहीं होता राष्ट्रपति के प्रशासनिक शैलियों में, शक्तियों में? ये शामिल नहीं होता लोकसभा का विघटन, यानी और लोकसभा के विघटन में शामिल नहीं होता। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या हुआ? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने वाले उपकरण को निम्न में से क्या कहा जाता है? क्या कहता है? एक्टिवोमीटर। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। क्या हुआ? एक्टिवोमीटर बोला जाता है सूर्य की किरणों की तीव्रता मापने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, भारत के एकमात्र वैसे शख्सियत जिन्हें भारत रत्न देने की घोषणा करने के बाद वह घोषणा वापस ले ली गई थी और उन्हें भारत रत्न नहीं दिया जा सका था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आप लोग को याद रखना है। किसे नहीं दिया जा सका? आप लोग जल्दी से बताइए इसका आंसर। इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, यानी सुभाष चंद्र बोस को नहीं दिया जा सका था। ऑप्शन बी आप लोग का राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पाल शासक ने बौद्धों के लिए प्रसिद्ध विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है और सबसे बनना चाहिए। आप लोग अच्छे से तैयारी करें, इसका आंसर सबसे बनना चाहिए। इसका आंसर होगा धर्मपाल, यानी ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला प्लाज्मा बैंक निम्न में से किस प्रदेश में खोला जाएगा? ये क्वेश्चन आप लोगों से पूछे थे पहले ही, पहले क्वेश्चन में। चलिए आप लोगों से इसका आंसर भी बन जाएगा। इसका आंसर होगा दिल्ली में। ऑप्शन बी आप लोगों का राइट आंसर होगा। दिल्ली के मुख्यमंत्री कौन है? अरविंद केजरीवाल। और वहाँ के गवर्नर कौन है? अरविंद अनिल बैजल। आप लोग को याद रखना है, मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और गवर्नर कौन है? अनिल बैजल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्रथम पीसी महालनोबिस पुरस्कार किससे सम्मानित किया गया था? महालनोबिस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? प्रथम पीसी महालनोबिस से ये सम्मानित किया गया था सी रंगराजन को। ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, सामान्यतः समस्त महत्वपूर्ण निर्णय किसके द्वारा लिए जाते हैं?
किसके द्वारा लिया जाता है? ये लिया जाता है कैबिनेट के द्वारा, यानी ऑप्शन बी आप लोग का सही उत्तर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी है, नियंत्रक और महालेखा परीक्षक संबंधित हैं। किससे संबंधित है? ये संबंधित है लोक लेखा समिति, यानी ऑप्शन सी आप लोग का राइट आंसर होगा। तो ये रही वीडियो। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और जो लोग चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो या इसी तरह की वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, आप लोग जल्दी से देख पाएंगे। यदि आप लोग इस वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट हो आप लोग कमेंट करके जरूर बताएं। आप लोगों को किस टाइप की वीडियो चाहिए या किस एग्जाम से रिलेटेड चाहिए वो भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। वो हर संभव उस वीडियो को बनाने की कोशिश की जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।